आइए दोस्तों बात करते हैं फर्स्ट सितंबर दो हज़ार बीस से हमारे भारत सरकार ने हमारे भारत में बहुत यहाँ पर बड़े बड़े ऐलान को जारी किए हैं। और दोस्तों इस हमारे बड़े ऐलान और नए नियम में हमारी केंद्र सरकार ने सभी आपके नए नियम चेंज कर दिए हैं। चाहे आपका किसी भी सरकारी बड़े बैंक में खाता है या छोटे बैंक में खाता है, सबके लिए हमारी केंद्र सरकार ने नए नियम जारी किए हैं। और दोस्तों इसी के साथ साथ अगर आपके पास पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, तो भी हमारी केंद्र सरकार ने आपके लिए नए नियम जारी किए हैं। तो ऐसे ऐसे करके हमारे केंद्र सरकार ने पांच नए नियम, पांच बड़े बदलाव को हमारे आने वाले एक सितम्बर दो हज़ार बीस से लागू करने वाली है। अगर दोस्तों आप भी एक भारत के सच्चे नागरिक हैं तो यह खबर आपके लिए जानना बेहद ही ज्यादा जरूरी है। तो चलिए आज हम आपको इन्हीं सभी बड़े बदलाव के बारे में एक एक करके विस्तार से सभी जानकारियों के बारे में एकदम कांच की तरह क्लियरली समझाएंगे। बिल्कुल ध्यान से बने रहेगा हमारे साथ इस वीडियो में और एकदम पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। बस वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे इतना ही रिक्वेस्ट है कि अगर दोस्तों आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपका जो लाइक और शेयर होता है वही हमारी असली मेहनत का फल होता है। तो चलिए फ्रेंड्स बिना समय वाले चलता हूं आपको आज के सबसे महत्वपूर्ण खबरों की तरफ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं कि एक सितंबर से बदल जाएंगे दस नए नियम, जानिए आप पर क्या पड़ेगा इसका असर। जी हाँ, दरअसल दोस्तों बात कुछ ही है ना कि आने वाली हमारे एक सितंबर दो हज़ार बीस से हमारे भारत में आपके दस बड़े बदलाव तो होने वाले हैं, लेकिन दोस्तों आपके जो यहाँ पर काम की खबरें हैं मैं आपको सिर्फ और सिर्फ वही खबरें आपको बताऊंगा। और जो आपके पांच नए बदलाव आए हैं वो आपके बहुत यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं और आपके जो यहाँ पर पांच अलग अलग आपके बदलाव निकल कर आ रहे हैं उसमें आपका ज्यादा कुछ खास बातें नहीं है, तो हम सिर्फ और सिर्फ आपको पांच बड़े बदलाव के बारे में ही बताएंगे। तो चलिए एक एक करके सभी यहाँ पर बदलाव के बारे में जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहला हमारा बदलाव निकल कर आ रहा है बैंक अकाउंट से नगद विड्रॉल पर टी डी एस। यानी दोस्तों अगर आपका किसी भी सरकारी बड़े बैंक में खाता है या आप किसी भी पोस्ट में पैसा जमा किए हैं तो आपके लिए यह खबर जानना बेहद ही ज्यादा जरूरी है। और दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है कि किसी भी बैंक या सहकारी या पोस्ट ऑफिस अकाउंट से एक साल में कुल एक करोड़ से ज्यादा अगर आप निकासी करते हैं तो आने वाले हमारे एक सितंबर दो हज़ार बीस से आपको दो फीसदी यहाँ पर टी डी एस लेगी सरकार। यानी दोस्तों आने वाले एक सितंबर दो हज़ार बीस से अगर आप अपने खाते से एक साल में एक करोड़ रुपए से ज्यादा निकासी करते हैं तो हमारे केंद्र सरकार को दो फीसदी के तौर पर आपको टी डी एस देना पड़ेगा। और दोस्तों इतना ही नहीं, अगर आपका पोस्ट ऑफिस में भी पैसा जमा है तो भी आपको दो फीसदी टी डी एस देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आप इतनी बातों को ध्यान में रख लीजिए कि अगर आपका किसी भी सरकारी बड़े बैंक में खाता है या सहकारी बैंक में खाता है तो आप एक साल में एक करोड़ रुपए से ज्यादा मत निकालेगा और ना ही आप एक साल में एक करोड़ रुपए जमा करिएगा। तो ये कुछ हमारे केंद्र सरकार ने सभी यहाँ पर बैंक ग्राहकों के लिए कुछ यहाँ पर नए नियम जारी किए हैं। चलिए अब बात करते हैं अगला नया नियम की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा गया है कि होम और ऑटो लोन में बदलाव। यानी दोस्तों भारतीय स्टेट बैंक ने एक सितंबर दो हज़ार बीस से अपने ग्राहकों के लिए होम और ऑटो लोन को रेपो रेट से लिंक करेगा। और दोस्तों इसका फायदा यह होगा कि आर बी आई के रेपो रेट में कटौती करने पर ग्राहकों को तुरंत इसका लाभ मिलेगा। यानी दोस्तों अगर आपका भारत के सबसे बड़े बैंक भारतीय स्टेट बैंक में अगर आपका खाता है, अगर दोस्तों आने वाले एक सितंबर दो हज़ार बीस से अगर आपके ऑटो लोन में कोई भी यहाँ पर गड़बड़ी होती है तो हमारे आर बी आई बैंक की तरफ से यानी दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से आपको तुरंत यहाँ पर रिफंड मिल जाएगा। तो ये कुछ हमारे होम लोन और ऑटो लोन में बहुत यहाँ पर बड़े बदलाव को जारी कर दिया गया है।
चलिए अब बात करते हैं अगला नया नियम की। तो फ्रेंड्स यहाँ पर लिखा गया है कि के वाई सी अपडेट, यानी दोस्तों अगर आप पेटीएम या फोन पे या गूगल जैसे मोबाइल वॉलेट का इस्तेमाल करने वाले ग्राहकों को इकतीस अगस्त दो हज़ार बीस तक हमारे भारत सरकार ने सभी पेटीएम वॉलेट पर के वाई सी अपडेट कराने के लिए कहा है। अगर दोस्तों आप भी पेटीएम, फोन पे या गूगल पे जैसे मोबाइल ऐप का इस्तेमाल करते हैं तो आने वाले हमारे इकतीस अगस्त से पहले पहले अपने के वाई सी को अपडेट करा लीजिए, वरना दोस्तों आप एक सितंबर दो हज़ार बीस के बाद आप पेटीएम या गूगल पे या फोन पे का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। और अगर आप इसे जल्दी से जल्दी लिंक नहीं कराएंगे, यानी दोस्तों अगर आप इसी महीने में लिंक नहीं करवाएंगे तो आपका पेटीएम तो बंद होगा ही, साथ ही साथ आपके पेटीएम में जितना भी आपका पैसा रहेगा, यानी कि आपके वॉलेट में जितना भी आपका पैसा रहेगा वो भी आपका पैसा फंस जाएगा। तो अगर दोस्तों आप भी पेटीएम, फोन पे या गूगल पे जैसे ऐप का इस्तेमाल करते हैं तो आने वाले हमारे इकतीस अगस्त से पहले पहले अपना के वाई सी अपडेट करवा लीजिए, वरना दोस्तों आगे चल करके आपको बहुत सारे यहाँ पर दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। चलिए इसी के साथ जो हमारा अगला नया नियम है कि पैन आधार को लिंक कराना जरूरी है। यानी दोस्तों अगर आपने अभी तक अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाए हैं तो आने वाले हमारे एक सितंबर दो हज़ार बीस से कुछ यहाँ पर नए नियम लागू होने वाले हैं। और दोस्तों यहाँ पर लिखा गया है कि जिन लोगों ने अभी तक आधार को पैन नंबर से लिंक नहीं करवाए हैं उन्हें इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की तरफ से नया पैन कार्ड बनवाना होगा। और दोस्तों ये जो आपका पैन कार्ड नया बनेगा वो आपके ई के वाई सी से बनेगा, यानी दोस्तों आपके आधार से ही आपका पैन कार्ड बनके तैयार हो जाएगा। और दोस्तों इस खबर को लेकर के हमारे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आपको बड़ी जानकारी दे दी है। और इसी के साथ साथ जो हमारा अगला और यहाँ पर लास्ट नियम निकल कर आ रहा है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि ट्रैफिक नियम में बदलाव, यानी दोस्तों एक सितंबर से ट्रैफिक से जुड़े नए नियम बदल जाएंगे। और वहीं दोस्तों हमारे मोटर वाहन में कुछ यहाँ पर प्रावधान में बदलाव किया जा रहा है, जिसके तहत दोस्तों वाहन नियम उल्लंघन करने पर आपको भारी से भारी जुर्माना लग सकता है। यानी दोस्तों हमारे भारत की सरकार ने आपके ट्रैफिक नियम को लेकर बहुत यहाँ पर बड़े बदलाव जारी किए हैं। और ये जो आपका नया नियम है न्यू रूल से आने वाली हमारे एक सितंबर दो हज़ार बीस से पूरे भारत के सभी जगहों में लागू हो जाएगा। तो अगर दोस्तों आपके घर में कोई भी यहाँ पर टू व्हीलर या फोर व्हीलर है तो आप इतनी बातों को ध्यान में रख लीजिए कि आपका ड्राइविंग लाइसेंस और आपका गाड़ी का कागज और आपका इंश्योरेंस ये सारा का सारा चीज आपका कंप्लीट होना चाहिए, वरना दोस्तों आने वाली हमारे एक सितंबर दो हज़ार बीस से बहुत यहाँ पर सख्त नए नियम लागू होने वाले हैं। तो बस आपको यही कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण खबरें बतानी थी जो मैं आपको अपने WiFi Gyan चैनल पर पूरा जाहिर कर चुका हूँ। अगर दोस्तों आपके मन में इस खबर से रिगार्डिंग कोई भी मन में डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने का पूरा का पूरा कोशिश करूंगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और वीडियो में एक और अपडेट्स में, तब तक के लिए see you in the next video.